हेलो फ्रेंट्स नमस्कार अब मैं आप लोगों को टीन्स का हैर आइल का डेमो दिखाने वाला हूँ यह कहने के लिए हैर आइल के लिए एक मुल्टी पर्पोस ऑईल है इसका कमपैरिजन मैं एक बहुत ही फेमस ब्रांड के साथ करने जा रहा हूँ जिसमें इसने उपर अब सबसे पहले सवाल यह आता है कि हम कोई भी ऑईल सर में लगाते क्यों है बालों में हम तेल लगाते क्यों सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक्चुली हैर ओयल जैसी कोई चीज होनी नहीं चाहिए लेकिन हम है लगाते हैं हैर के पोशन के लिए लेकिन आप नाकुन भी काटते होगा जिंदा नाकुन कट जाता है तो दरद हो लिए बालों को काटने से दरद नही नहीं है, जानतों है जान नहीं होगा, तो बढढ़ेगे कैसे, जान नहीं होगा तो काले बल सफेथ क्यूँ हो गये कि जैसे रहने चाहिए हमीछा, जानतों है लेकिन blood circulation नहीं है और bio electricity इल्दोर इत्य इक यह तो कटके समय depends on the shadow brain तक नहीं पहुंचता क्योंकि वहां पर कोई ग्यानिंद्रिया नहीं है इसके नहीं है तो वह सेंस नहीं करते हैं तो जब आप उपर से बालों में तेल लगाते हैं तो वह क्या करता है उसके उपर एक लेयर बनाता है उसके उपर एक लेयर फॉर्म करता है वह लेयर उसको ठिक श्ट्रॉंग और सि और अभी से अब्साइब कर सकते ऐंद बाल बोड़ते भी जरों से उपर से नहीं पड़ते ये तेल लगाने से रूट्स पे नीचे लगा पें सिर्फ मन को समझाना है और पूछ भी नहीं हुआ बालों में लगाना है तो केबल डूट्स ने लगा जब आप रूट्स में लगाएंगे तभी वो कोशन मिलेगा बशरते गो रूट्स के दौरा अब ज़ाए है उसमें इसमें अपने बहुत कुछ मिला दिया है यह मिला दिया अभ आमले का जूस निकाल करके एक बॉट तो नहीं चिपकता कोई भी तेल नहीं चिपकता। उसका डीजिन क्या है तो ईसमें लिक्विड पेराफिन डाला जाता है, तो ऑईल के पेराफिन एक पेट्रोलियम पडार्थ है, जो बहुत जादा प्यूरीफाइड फॉरम में होता है, और वो कॉस्मेटिक्स में मेडिसन म यह सब चीजों में इस्तेमाल होता है अब पैराफीन की कितनी मात्रा इस्तेमाल हुई है वो डिसाइड करता है कि वो बॉड़ी में कितना अग्जान हो तो अगर आपने जो इंगेडियंट्स यूज किये हैं उसका प्यूरिफिकेशन हाई लेवल पे नहीं हुआ है तो उसके सूखने के चांसे क्योंकि उसमें कार्बन सबस्टेंस ज्यादा उसके सूखने के चांसे ज्यादा होंगे तो आपको पैराफीन ज्यादा मिक्स करना पड़ेगा ताकि वो ऑईल रहे हैं अगर आपके इंग्रेडियंट्स बहुत ही हाई क्वालिटी के हैं तो बहुत कम मात मातरा में पैराफीन मिक्स करने से ही आपका ऑईल हमेसा ऑईली रहेगा वो चिपके गाने यह आप इस बॉटल को भी देख सकते हैं बॉटल में आपको अंदर से लग रागा क्लोस से देखें कि बून बून दीसे चिपक रहा है नीचे कि यह बॉटल देखिया पूरा उल् में क्यूं है और से फायदा होगा यह जानने के बावजूद भी बहुत सारे लोग बचों को स्कूल जाती समय मां तैयार करती है और लगाने के ौह बाल रहा है इसमें बिता रहे हैं अभी मैं इसमें ये रिवाइटाइज नीम आमला ऑईल है जिसको मैं लेफ्ट वाले ग्लास में डाल रहा हूं दो तिन गूंग मैंने डाल रहे हैं अपने उसका फ्लोरेट भी देखा होगा कि अधिव थिक नहीं है इसे दो तीन गूंग मैंने यह बिड़ा अभी दोनों ग्लास में इसको ऊपर से लेज़ें देखेंगे दोनों दोनों ही में अक्मूलेट हुआ है इसमें ज्यादा है तो प्लिए देखेंगा लेकिन इसमें सही ज्तNonी मन मिखुएवार कोता हैृड को पानी मेंुपर टेयर दोनों ही तैर रहा था पानी में पानी में को से नारीयल का अर्थ है या नीम का अर्थ है वो तो घूल सकता है पानी में तो अब हम इसको घूलने की कोशिश करते हैं पहले जो घूलने की को आप उसके बाद हम यह वाला को दोनों को घोलने के बाद थोड़ी दिल छोड़ देंगे दोनों को पर लएए वीडियो कैमरा अब देख सकते हैं कि दोनों में से ज़्यादा कौन सा गुला है यह हमने ज़्यादा डाला था उसमें बहुत छोटा सा पैच अब आपको बनता हो दिखेगा जबकि इसके अंदर आप देख सकते जिसमें जितना ज़्यादा पैराफीन हो पैराफीन का पर प्रब्सुद हो ना है बियरेती ही एक होग्यादा ज़िए आपके इसकिन के ऊपर रख लेगा अंदर नहीं जाने देगा यानि यह ऑईल लगाने से बिना चिपचिपाहट के, इसमें बिल्कुल भी चिपचिपाहट नहीं है, ये आप अपने हाथों में रख लेकर दिखाईए, जैसे हम दिनके हाथ पे एक लून डाला है, और दूसरे हाथ को अगे, उसको लगा, अब दोनों हाथ में क्लियर डिफरेंस देख सकते हैं कि जादा ऑईल ही कौन सा है, इसके पाथ फिर से अभी देख सकते हैं, अभी तक भी इसमें वो ग्रीन धंबा जो अंदर एकुमिलेट ऑईल के एकुमिलेट होने से बनता ता हो नहीं बना है, इसमें जब कि वो अलग-अ क्लस्टर में लेकिन पूरा उपर आ चुका है, यानि यह एक ऐसा ओईल है, जो 95% तक पानी में भी घुल जाता है, यह इतना कम ओईली है, यानि ओईल लगाने के पीछे, जो 99% लोगों की जो चिनता है, यह कितना लाइट है, वो आपने देखा, पानी में कितनी आसानी से है, इसके अलावा पूरी तरसे घुलनसील यह तो यह आपके सिर पे कम लाइट रहेगा, विल्कुल भी चिपचिपाहट का ऐसास लेगा, और इसके अलावा जो इसके इंगेडियेंट्स है, वो maximum possible purified form में है, जिसकी वज़े से वो पानी में पूरी तरसे घुल जाते है, आ पूरी तरसे घुल जाते हैं तो यह आपके स्किन में भी पूरी तरसे अब्सॉर्ब होता है, आपके हैर के रूट्स में पूरी तरसे अब्सॉर्ब होगा, 5-10 मिनट के बाद आपको खुद ही पता नहीं चलेगा कि मैंने ओल लगाया है यह नहीं और बेनिफेट इसके 100% झाल पूल झाल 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 झाल